आप देख रहे हैं Live7.
नमस्कार, Live7 विशेष में आपका स्वागत है। मैं हूं ज्ञान रंजन। विशेष में आज हम चर्चा करेंगे इरफान, दीपिका और बैजनाथ की खुलेगी किस्मत। दोस्तों, जिस तरह से मंगलवार को ही मैंने आपको बताया था कि अचानक से जो congress के प्रदेश प्रभारी हैं गुलाम अहमद मीर, उनकी रांची यात्रा होती है। वो बिना किसी कार्यक्रम के रांची आते हैं, जेल में बंद पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मिलते हैं, वहां पर कल्पना सोरेन भी रहती हैं और जो चर्चाएं होती हैं वो चर्चाएं सीधे तौर पर आगे के विधानसभा चुनाव को लेकर को था ही, लेकिन साथ ही साथ था मंत्रिमंडल विस्तार का भी मामला। दिल्ली में जो लगातार तीन दिनों से झारखंड congress की बैठक चल रही है, दो दिनों तक तो राहुल गांधी भी उस बैठक में उपस्थित थे और इसके बाद कई तरह की बातें सामने आ रही थी। और जैसा कि मैंने कल ही आपको बताया था कि congress कोटी के मंत्रियों में फेरबदल होने के संकेत मिल रहे हैं और आज जो पुख्ता जानकारी मेरे पास आई हुई है उस पुख्ता जानकारी के तहत आलमगीर आलम के इस्तीफे के बाद जो झारखंड में एक पद congress कोटे के मंत्री का खाली हुआ है उसको भरने की तैयारी लगभग पूरी कर ली गई है। और इसके साथ ही यह भी जानकारी आई है कि दो दिनों के भीतर चंपाई कैबिनेट का विस्तार होने जा रहा है। और अब इस विस्तार में क्या-क्या चीज होंगे वो मैं बताऊंगा, लेकिन एक बड़ी बात यह है जो सवाल भी उठ रहे हैं, चंपाई सोरेन कैबिनेट का विस्तार तो होगा, लेकिन आखिर कल्पना सोरेन ने डिप्टी सीएम या मंत्री बनने से मना क्यों कर दिया, ये एक बड़ा सवाल उठ रहा है। क्योंकि लगातार जो कार्यकर्ताओं, झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ताओं की बात करें या विधायकों की बात करें, जो परफॉर्मेंस कल्पना सोरेन ने लोकसभा चुनाव के दौरान दिया और जिस तरह से उन्होंने पूरे झारखंड को रौंदा और संगठन को लेकर के जो काम किए, इसके बाद से उनका कद जो हेमंत सोरेन के जेल जाने के बाद एक जो खाई बनी हुई थी झारखंड मुक्ति मोर्चा के भीतर में, गुरुजी के अस्वस्थ होने के बाद से जो स्थिति बनी थी झारखंड मुक्ति मोर्चा के भीतर कि आखिर झारखंड मुक्ति मोर्चा के इस बड़े परिवार को आगे कौन लेकर निकलेगा। चंपाई सोरेन को मुख्यमंत्री तो बना दिया गया था, चंपाई सोरेन मुख्यमंत्री हैं भी, और चंपाई सोरेन के मुख्यमंत्री रहते हुए भी अगर कल्पना सोरेन एक बड़ी लकीर खींचती है तो ये बातें राजनीतिक गलियारे में मायने रखते हैं। स्थिति तो ये है कि कल्पना को जिस कल्पना के साथ भाजपा ने सोचा था वो उससे ऊपर निकल गई है। भाजपा भी इस कल्पना के काट की फिराक में अब लगी हुई है और जो जानकारी मिल रही है कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा ट्राइबल सीट्स पर जो नुकसान हुए हैं लोकसभा चुनाव में, उसकी भरपाई के लिए आशा लकड़ा और पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा को आगे करने की डिमांड भारतीय जनता पार्टी के द्वारा की जा रही है। बहरहाल ये तो विषय अलग हो जाता है। विषय ये बनता है कि आखिरकार कल्पना सोरेन ने मंत्रिमंडल में शामिल होने से मना क्यों कर दिया, जबकि पूरे पार्टी का जो हर विंग चाहता था कल्पना सोरेन आए। कल्पना सोरेन के नाम को अगर आप सोशल मीडिया को देखेंगे और खास करके जो हेमंत सोरेन के ट्विटर अकाउंट को, एक्स अकाउंट को कल्पना सोरेन जो खुद चला रही हैं, उसमें अगर आप कमेंट्स को देखेंगे तो ये कमेंट्स इस बात की ताकीद करता है कल्पना सोरेन का कद कई मायने में झारखंड मुक्ति मोर्चा या यूं कहें कि झारखंड की राजनीति के परिप्रेक्ष्य में भी काफी ऊंचा हो चुका है। और इसके बाद कल्पना सोरेन ने अगर ये निर्णय लिया है तो इसके पीछे की वजह जो जानकारी मेरे पास आई हुई है, कल्पना सोरेन अभी भी विधानसभा चुनाव के पहले वो संगठन में रहना चाहती हैं, संगठन के कार्यों को देखना चाहती है, संगठन के माध्यम से उनको जो जवाबदेही दी जाएगी उस पर वो काम करना चाहती हैं। और जो जानकारी प्राप्त हुई है साफ तौर पर उन्होंने ये कह भी दिया है, जो अपने पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, इवन की गुरुजी तक को उन्होंने ये बातें कही है, हेमंत सोरेन को भी कही है कि वो अभी जो है संगठन में काम करेंगी, संगठन जो दायित्व देगा उसका निर्वहन करेंगी, सरकार में शामिल होने से उन्होंने इनकार कर दिया है। अब सवाल उठ रहा है कि बैजनाथ राम को क्यों लाया जा रहा है। आपको याद होगा कि जब चंपाई सोरेन मंत्रिमंडल का विस्तार हो रहा था उस समय भी बैजनाथ नाम, राम का नाम राजभवन तक चला गया था और लास्ट आवर में उनके नाम को वापस लिया गया था। एससी कोटे से झारखंड सरकार में एक भी मंत्री नहीं है और चूंकि मंत्रिमंडल में चार पद ही कांग्रेस पार्टी को होने हैं तो जाहिर तौर पर है कि अब जो मंत्रिमंडल में पद बचता है वो पद बचता है झारखंड मुक्ति मोर्चा के कोटे से। और झारखंड मुक्ति मोर्चा से एक भी एससी के विधायक मंत्रिमंडल में नहीं है, कांग्रेस पार्टी से भी एक भी एससी के विधायक मंत्रिमंडल में नहीं है, rjd से सत्यानंद भोक्ता हैं, वो एससी कैटेगरी से चुनाव जीते थे, लेकिन अभी जो पिछले डेढ़ साल पहले भोक्ता जाति को जनजाति सूची में शामिल कर दिया गया है, तो इसके बाद से अगर आप देखेंगे तो वो भी जनजाति में शामिल हो चुके हैं, जनजाति में आ जाते हैं, तो एससी का सीट पूरी तरह से खाली है। और इसी को ध्यान में रख करके, क्योंकि लोकसभा चुनाव में यह भी देखा गया कि एससी बहुल इलाके में महागठबंधन को, आईएनडीआईए गठबंधन को अपेक्षाकृत कम सफलता या यूं कहें सफलता मिली ही नहीं है। अगर आप एससी सीटों की गिनती करेंगे, जो एससी सीट रिजर्व है, अगर वहां पर आप देखेंगे तो हर जगह पर बढ़त जो है सो एनडीए गठबंधन को मिली है, चाहे वो देवघर का देवघर हो, चाहे वो जमुआ हो, या फिर चतरा हो, सिमरिया हो, जो भी एससी के सीट हैं, लातेहार हो, इन सभी सीटों पर अगर आप देखेंगे, रांची का ही ले लें आप, कांके का विधानसभा हो, चंदन क्यारी हो, तो सभी जगहों पर जो है सो भारतीय जनता पार्टी या एनडीए गठबंधन को वहां पर बढ़त मिली हुई है। जाहिर तौर पर अब ये सोचने को मजबूर होना पड़ा है आईएनडीआईए गठबंधन को, और जो जानकारी मिली है कि जो तीन दिनों तक दिल्ली में बैठक चल रही थी congress पार्टी की आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर के, उसमें ये बातें भी मजबूती के साथ रखी गई थी कि एससी कोटे से मंत्री नहीं है, उसका भी प्रतिनिधित्व होना चाहिए। और जाहिर तौर पर उसमें जिस तरह से झारखंड मुक्ति मोर्चा में अगर आप देखेंगे तो सीनियर मोस्ट विधायक हैं बैद्यनाथ राम, साथ ही साथ वो मंत्रिमंडल में रह भी चुके हैं, भले ही वो एनडीए की सरकार थी झारखंड में उस समय मंत्रिमंडल में वो स्वास्थ्य मंत्री, शिक्षा मंत्री रह चुके हैं। तो जाहिर तौर पर इनके नाम काफी तेजी से ऊपर आए हैं। और जो जानकारी मेरे पास आई है, चार पांच दिन पहले उनकी मुलाकात कल्पना सोरेन से भी हुई है और कुछ आश्वासन उनको मिला है। अब वो आश्वासन क्या है ये पुख्ता मेरे पास जानकारी नहीं है, लेकिन उनकी मुलाकात हुई थी, मुलाकात के बातें बात बातें हुई थी। और पहली मर्तबा अगर आप देखेंगे तो नौ साढ़े नौ वर्षों के बाद झारखंड में जो सरकार चल रही थी, ग्यारह मंत्रियों को लेकर के चल रही थी, इस बार जो उम्मीद लगाई जा रही है कि चुनाव के पहले बारहवें मंत्री का जो पद खाली रह रहा था झारखंड में, वो भी भरा जाएगा। इस बीच अब जो congress कोटे की हम बात करते हैं तो congress कोटे में चूंकि अल्पसंख्यक समुदाय से आलमगीर आलम आते थे, वो जब ईडी जो मामले थे ईडी के गिरफ्तारी के बाद जब जेल गए हैं, उन्होंने इस्तीफा दिया है और इस्तीफे के बाद जो है सो एक अल्पसंख्यक समुदाय की सीट congress पार्टी के कोटे से घटी है मंत्रिमंडल में। तो इरफान अंसारी का नाम पूरी तरह से फाइनल हो चुका है कि वो मंत्रिमंडल में जगह बना मिलने जा रही है, उनको मंत्री बन रहे हैं। और भी कई चीजें हैं इसमें, लेकिन इस बीच सबसे बड़ी खबर यह है जो एक सप्ताह पहले ही मैंने आपको बताया था, एक सप्ताह दस दिन पहले बताया था, जब झारखंड में congress के प्रदेश प्रभारी ने आकर के लोकसभा चुनाव की समीक्षा बैठक की थी, तीन दिनों तक लगातार बैठक की थी यहाँ पर, और उसके बाद जो रिपोर्ट आए थे मंत्री बादल पत्रलेख को लेकर के, वो रिपोर्ट दिल्ली दरबार तक पहुंच गया है। और जो मंथन चल रहा है दिल्ली दरबार में, जो मंथन चला उसमें उनके रिपोर्ट कार्ड को लेकर के काफी नाराजगी जताई गई है। साथ ही साथ जब राहुल गांधी जैसे बड़े नेता, जो पूरी तरह से अगर आप विपक्ष के नेता लोकसभा में हो चुके हैं, या यूं कहें भले ही मल्लिकार्जुन खड़गे congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, लेकिन अगर वैल्यू देखा जाए तो वहां पर राहुल गांधी का वैल्यू जो है सो अभी भी पार्टी के भीतर में सबसे ऊपर देखा जाता है। और उस जगह अगर राहुल गांधी ये कहते हैं कि मंत्रियों के परफॉर्मेंस को लेकर के उनका ये बयान अगर आता है और दो टूक बयान आता है कि पार्टी ने एमएलए बनाया है तब मंत्री बने हैं, पहले संगठन को देखें। मंगलवार को ही बैठक हुई थी, सोमवार को ही बैठक हुई, फिर मंगलवार को बैठक हुई। मंगलवार को बैठक में उन्होंने congress नेताओं को केंद्रीय नेतृत्व के साथ जो बैठक हुई थी, साफ शब्दों में कहा था कि संगठन के साथ सभी को चलना होगा। संगठन है तो चुनाव जीते हैं, चुनाव जीते हैं तो विधायक बने हैं, विधायक बने हैं तो मंत्री बने हैं, और संगठन से इतर जाके काम करेंगे, चाहे वो कितना भी बड़ा नेता क्यों नहीं हो, उसे छोड़ा नहीं जाएगा। और उस उन्होंने सख्त निर्देश दिया है पार्टी संगठन को, प्रदेश संगठन को, कि चाहे कोई भी बड़ा नेता हो, अगर संगठन के खिलाफ वो काम करते हैं तो उन पर कार्रवाई से नहीं हिचकना चाहिए, कार्रवाई कीजिए। तो ये तैयारी पूरी तरह से विधानसभा चुनाव को लेकर के congress की है। congress अब किसी भी तरह से जो है सो डिसीजन लेने में पीछे हटने वाली नजर नहीं आ रही है। दूसरी ओर अगर आप देखें, आज ही आज भी बैठक हुई है दिल्ली में, जो congress के राष्ट्रीय महासचिव हैं केसी वेणुगोपाल के साथ, जिसमें गुलाम अहमद मीर और राजेश ठाकुर उस बैठक में उपस्थित थे। और इस बैठक में पहले तो गुलाम अहमद मीर ने जो कल जो उनका अचानक दौरा हुआ था, झारखंड का रांची का दौरा हुआ था, और हेमंत सोरेन से जो मुलाकात हुई थी उसके बारे में उन्होंने केसी वेणुगोपाल को बताया। और साफ स्थिति में ये बातें सामने आई कि मंत्रिमंडल का विस्तार होना है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि इरफान अंसारी का नाम फाइनल हो चुका है और अब जानकारी के अनुसार जो है सो बैठक में कैबिनेट विस्तार पर मुहर लग गई है। मंत्री के नाम पर भी अंतिम फैसला हो गया है। congress पार्टी अभी मंत्री के नाम का खुलासा नहीं की है, लेकिन साफ शब्दों में ये बातें सामने आ रही है कि जो रिपोर्ट कार्ड congress को मिला है, congress के राष्ट्रीय नेतृत्व को मिला है, लोकसभा चुनाव के दौरान मंत्रियों के कार्यों को लेकर के, उसमें सबसे खराब रिपोर्ट रिपोर्ट जो है वो बादल पत्रलेख का है। और जो जानकारी मेरे पास आ रही है कि बादल पत्रलेख का विकेट गिर सकता है और उसके जगह पर दीपिका पांडे सिंह जो महगामा से विधायक हैं, उनको मंत्री बनाया जा सकता है, बनाया जा सकता है। और इसके पीछे कई अंकगणित को देखे गए, अरिथमेटिक को देखे गए हैं congress पार्टी के द्वारा। एक तो जनरल कास्ट से एक मंत्री थे बादल पत्रलेख। अभी अगर आप देखें congress कोटे से जो मंत्री हैं उसमें रामेश्वर उरांव जो वित्त मंत्री हैं वो ट्राइबल समुदाय से आते हैं, बादल पत्रलेख ब्राह्मण समुदाय से आते थे, बन्ना गुप्ता ओबीसी समुदाय से हैं, और इसके बाद जो आलमगीर आलम थे वो अल्पसंख्यक समुदाय थे से, तो अल्पसंख्यक समुदाय के जगह पर अल्पसंख्यक समुदाय के इरफान अंसारी को मंत्रिमंडल में जगह दी जा रही है। लेकिन वहीं दीपिका पांडे सिंह का नाम इसलिए आ रहा है कि दीपिका पांडे सिंह खुद ब्राह्मण है और उनकी शादी ओबीसी में हुई है, तो दोनों को एक साथ साधने का प्रयास जो है सो congress पार्टी के द्वारा किया जा रहा है। सबसे बड़ी बात यह है कि लोकसभा चुनाव के दौरान गोड्डा संसदीय सीट से दीपिका पांडे सिंह के टिकट का नाम ऐलान हो चुका था और बाद में जब प्रदीप यादव के द्वारा विरोध कराया गया, विरोध किया गया वहां पर गोड्डा में, वहां के कार्यकर्ताओं ने, वहां के नेताओं ने जब विरोध किया तो इसके बाद लास्ट आवर में प्रदीप यादव का नाम आगे किया जाता है गोड्डा संसदीय क्षेत्र से कैंडिडेट के रूप में और दीपिका पांडे सिंह का नाम काट दिया जाता है। इसके बावजूद दीपिका पांडे सिंह ने महगामा विधानसभा क्षेत्र में लीड दिलाई है congress पार्टी को, तो जाहिर तौर पर उनका कद congress पार्टी के भीतर ऊंचा हुआ है, बड़ा हुआ है। दूसरी ओर राहुल ब्रिगेड की वो मेंबर हैं और राहुल ब्रिगेड की मेंबर हैं, इसका भी फायदा उनको मिलता हुआ दिख रहा है। जो जानकारी मिल रही है कि राहुल गांधी अब नहीं चाहते हैं कि किसी तरह से जो एक बढ़त मिली है। देखिए, congress पार्टी को लंबे अरसे के बाद 2004 के बाद अगर आप झारखंड में देखेंगे 2024 के चुनाव यानी 20 वर्षों के बाद जो है के चुनाव में जो है congress पार्टी दो सीटों पर आई है झारखंड में। तो जाहिर है कि congress पार्टी नहीं चाहेगी कि जो वोट परसेंटेज उनके बढ़े हैं 2024 के चुनाव में, जो वोट परसेंटेज 2019 के विधानसभा चुनाव में बढ़े हैं, उसमें किसी तरह की सेंधमारी हो और अगर एक आध बलि देना भी पड़े तो उसके लिए congress पार्टी अब तैयार है। और जो राहुल गांधी का जो वर्जन आया हुआ है, राहुल गांधी ने जो मीटिंग में कही है बातें कि चाहे कितना भी बड़ा नेता क्यों नहीं हो, अगर वो संगठन के विरोध में काम करते हैं तो उन पर कार्रवाई की जानी चाहिए, कार्रवाई होनी चाहिए और कार्रवाई कीजिए। तो जब ये स्थिति सामने आती है, इस इस तरह की स्थिति सामने आ रही है, तो उसमें सबसे प्रबल दावेदार के रूप में दीपिका पांडे सिंह देखी जा रही हैं। और दीपिका पांडे सिंह लगातार संगठन के साथ रह करके काम कर रही हैं। पिछले 20 वर्षों से लगातार वो उस क्षेत्र में, गोड्डा संसदीय क्षेत्र में अपनी मजबूत स्थिति बनाई हुई है। और नतीजा देखा आपने कि पिछले चुनाव में जब उनको पार्टी ने मौका दिया तो पार्टी को उन्होंने निराश नहीं किया, चुनाव जीती और अच्छे मार्जिन से चुनाव जीती वहां से। और इसके बाद फिर जब उनको टिकट काटा गया लोकसभा चुनाव में, उसके बाद भी वो संगठन के साथ खड़े होकर के अपने विधानसभा क्षेत्र से पार्टी को लीड दिलाई है, तो निश्चित रूप से उनका कद बढ़ा है। वहीं दूसरी ओर बादल पत्रलेख के विधानसभा क्षेत्र में congress पार्टी को लोकसभा चुनाव में करारी हार मिली है। दूसरी ओर जो जानकारी मिली है कि congress congress पार्टी के भीतर ये बातें लगातार चल रही थी कि बादल पत्रलेख फोन नहीं उठाते हैं, इवन कि वो प्रदेश अध्यक्ष और प्रभारी के भी फोन को पिकअप नहीं करते हैं, नहीं उठाते हैं। तो ये भी बातें चल रही थी कि जब वो प्रदेश नेतृत्व का फोन नहीं उठाते हैं तो कार्यकर्ताओं का फोन क्या उठाते होंगे, कार्यकर्ताओं का काम क्या करते होंगे, ये बातें भी उनको लेकर के लगातार चल रही थी। हालांकि अभी congress पार्टी के तरफ से इस बात की घोषणा नहीं की गई है, लेकिन मंत्रिमंडल का जो विस्तार होना है, चंपाई मंत्रिमंडल का जो विस्तार होना है, उस मंत्रिमंडल में तीन नाम, जैसा कि मैंने आपको बताया, congress कोटे से इरफान अंसारी और दीपिका पांडे सिंह, और वहीं झारखंड मुक्ति मोर्चा के कोटे से बैजनाथ राम, इसमें से दो नाम जो हैं इरफान अंसारी और बैजनाथ राम के लगभग तय हो चुके हैं, सिर्फ घोषणा बाकी है। और अभी जो मीटिंग चल रही है, दिल्ली में मीटिंग हुई है, फिर सुन रहे हैं मीटिंग होने वाली है दूसरे मंत्री को लेकर के congress पार्टी से, क्योंकि जिस तरह से आ, मंगलवार को जब वापस लौट रहे थे प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर congress पार्टी के, तो उस समय उन्होंने कहा था कि विचार किया जा रहा है मंत्रियों को भी बदलने का, तो जाहिर तौर पर वो हल्के बयान नहीं दिए हैं इस तरह के। और इस बयान के बाद से ही कयास जोरों पर थी कि congress कोटी से मंत्रियों में फेरबदल भी किया जा सकता है। जो अभी स्टैंडिंग है मंत्री जो वहां पर हैं, स्थापित है congress कोटे से, उसमें से भी किसी न किसी को हटाया जा सकता है और वहां पर नए चेहरे को लाया जा सकता है। दूसरी बात यह है कि आधी आबादी के प्रतिनिधित्व को लेकर के भी congress पार्टी सोच रही थी, और जो मीटिंग में बातें चली थी सोमवार के दिन, उसमें यह हुआ था एससी, एसटी, ओबीसी और महिलाओं को ज़्यादा तरजीह दिया जाए, इस तरह की बातें आई हुई थी। तो एससी कोटे से चूंकि congress पार्टी के पास जो मंत्रिमंडल में जगह है, जो उनको कोटे में मिले हुए हैं चार सीट, उसमें अगर भरपाई एससी कोटे से नहीं हो रही है, तो चूंकि सामूहिक रूप से ये सरकार सामूहिक नेतृत्व में चल रही है झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेतृत्व में, तो झारखंड मुक्ति मोर्चा की तरफ से एससी कोटे से बैजनाथ राम को मंत्री बनाए जाना है की प्रबल संभावना है और बनना तय मान के चलिए, ये लगभग फाइनल हो चुका है। और दो दिनों के भीतर राज्य में मंत्रिमंडल का विस्तार होना है, ये भी लगभग तय है कि दो दिनों में मंत्रिमंडल का विस्तार हो जाएगा। और इसमें तीन चेहरे जो आएंगे, इन तीन चेहरे के बारे में मैंने आपको बताया। और इसके अलावा congress पार्टी अब आगे के विधानसभा चुनाव को लेकर, क्योंकि मूल फोकस congress पार्टी का विधानसभा चुनाव को लेकर के है, जो 33 सीटों की बातें हो रही थी congress पार्टी के द्वारा कि 31 सीटों पर पिछले बार चुनाव लड़े थे congress, लड़ी थी congress पार्टी, इस बार उनके साथ दो विधायक जुड़े हैं, एक जेपी पटेल मांडू से और एक प्रदीप यादव पोरैया हाट से। हालांकि जुड़े थे बंधु तिर्की भी, लेकिन उनकी सदस्यता जब चली गई थी उसके बाद उनकी पुत्री शिल्पा शिल्पी नेहा तिर्की ने congress पार्टी के टिकट पर ही चुनाव लगा लड़ा, तो जाहिर तौर पर है कि सीटिंग सीट है तो वो तो उनके अंतर्गत आएंगे ही। तो 33 सीटों की डिमांड congress पार्टी कर रही है और इस बात की जानकारी congress पार्टी के द्वारा गुलाम अहमद मीर ने कल जब मंगलवार को पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से उनकी मुलाकात हुई थी, इस दौरान भी उन्होंने इस बात को कह रखी है। तो अब देखना है कि जो गठबंधन में जो चीजें हो रही हैं, गठबंधन जो आईएनडीआईए गठबंधन का है, उसमें अब सीधे तौर पर सीटों को लेकर के बातें चलेगी। सीटों पर फैसला होगा कौन कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगा। मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के जो रुका हुआ था मामला 10-15 दिनों से, उस पर लगभग फाइनल टच हो चुका है। अब सिर्फ घोषणा करना बाकी है और उम्मीद है कि कल शाम तक, देर शाम तक मंत्रियों के नाम की घोषणा हो जाए। और जिसमें जो जानकारी मेरे पास आई हुई है, इसमें पूरे तौर पर जो पुख्ता जानकारी है, इसमें सीधे तौर पर दिख रहा है इरफान अंसारी का तो नाम तय है ही, बैजनाथ राम रहेंगे झारखंड मुक्ति मोर्चा कोटा से। और अगर बादल पत्रलेख का विकेट गिरता है तो दीपिका पांडे सिंह को मंत्रिमंडल में जगह मिल सकती है। तो ये स्थिति अभी झारखंड की राजनीति में बन रही है। और इसमें एक चीज और देखा जाएगा, कल्पना सोरेन के कार्यों को भी आप देख लें। कल्पना सोरेन ने जिस तरह से पार्टी के संगठन को पूरी तरह से अपने कंधे पर लेकर के लोकसभा चुनाव में कार्य किया है, लोकसभा चुनाव में जिस मुस्तैदी के साथ उन्होंने काम किया, उसका परिणाम आपके सामने है कि आईएनडीआईए गठबंधन जो पिछले चुनाव में यूपीए के रूप में चुनाव लड़ी थी, दो सीटों पर थी और इस बार वो पांच सीटों पर आई हैं, तो तीन सीटों की बढ़त मिली हुई है, यानी रिकॉर्ड अच्छा कायम किया है। एक लंबी लकीर कल्पना सोरेन के नेतृत्व में जो स्टार प्रचारक थी, स्टार प्रचारक तो 40 थे झारखंड मुक्ति मोर्चा के, लेकिन उसमें से स्टार प्रचारक का सही रूप में अगर स्टार बनकर उभरी है, सुपर स्टार बनकर उभरी है, तो वो कल्पना सोरेन है। और कल्पना सोरेन ने इस बार भी मंत्रिमंडल में लाख कार्यकर्ताओं के आग्रह के बावजूद उन्होंने सबसे हाथ जोड़कर विनती की है कि अभी वो मंत्री नहीं बनना चाहती, अभी वो संगठन का काम देखना चाहती है। तो जाहिर तौर पर कल्पना सोरेन जो है सो उनकी निगाहें अब पूरी तरह से जो है सो अर्जुन के तरह है मछली की आंख पर है, और वो मछली की आंख है विधानसभा का होने वाला चुनाव। क्योंकि क्या होता है, कोर्ट से हेमंत सोरेन को बेल मिलता है या नहीं मिलता है, ये भविष्य के गर्त में छिपा हुआ है। लेकिन इस बीच कल्पना सोरेन ने जिस तरह से अपने कंधे पर लेकर झारखंड मुक्ति मोर्चा को हेमंत सोरेन की अनुपस्थिति में, गुरुजी की अनुपस्थिति में जिस तरह से संभाला और जिस तरह से परिणाम दिया है, इसके बाद से एक अलग मुहिम बना हुआ है झारखंड मुक्ति मोर्चा, या यूं कहें पूरी तरह से आईएनडीआईए गठबंधन का। अब देखना दिलचस्प ये होगा कि आगे जो दो दिनों के भीतर जो होने वाले मंत्रिमंडल के विस्तार, उसमें किन किन नए चेहरे को जगह मिलती है। जो मेरे पास जानकारी थी मैंने आपके साथ शेयर किया। आप इसी तरह से मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को देखें और जितना ज़्यादा हो सके उसे सब्सक्राइब करें। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
आप देख रहे हैं Live7.